नमस्कार। बात पते की कार्यक्रम में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। जहां एक ओर हमारा हिंदुस्तान तरक्की की ओर अग्रसर है, वहीं हम देख रहे हैं ढेर सारी समस्याएं भी आती हैं हमारे आगे। दिन पर दिन हम अनेकों सामाजिक समस्याओं से रूबरू हो रहे हैं। इस कार्यक्रम के माध्यम से हम आपका ध्यान ढेर सारी सामाजिक समस्याएं और उनके समाधान की ओर ले जाते रहेंगे। फिलहाल आज हम बात करेंगे युवाओं के रोजगार के संबंध में। नौकरी बहुत बड़ी समस्या है युवाओं के लिए, पर डिफेंस एक बहुत बड़ा सेक्टर है, एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है जहाँ पे रोज़गार भी है और साथ साथ क्वालिटी ऑफ लाइफ भी है। आज हमने अपने स्टूडियो में major general B S Grewal ji को आमंत्रित किया है। जनरल गरेवाल जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप विशिष्ट सेवा मेडल से आपको नवाजा गया है। आप Maharaja Ranjit Singh armed force preparatory institute में डायरेक्टर के पद पर आसीन हैं।
Thank you.
I welcome you major general Grewal ji.
Thank you very much. Thank you.
साथ ही आज हमारे स्टूडियो में मेजर जनरल आईपी सिंह जी, जो भी वीएसएम विशिष्ट सेवा मेडल से जिनको नवाजा गया है, आए हुए हैं और ये Mai Bhago armed force preparatory institute में डायरेक्टर हैं। जनरल आईपी सिंह जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है स्टूडियो में।
धन्यवाद, थैंक यू.
हमारे ऑडियंस में है ब्रिगेडियर केडी सिंह जी से, जो कि साइकोलॉजिस्ट हैं आर्म्ड फोर्स प्रिपरेटरी इंस्टीट्यूट में और साथ साथ एसएसबी ट्रेनिंग में भी इनकी एक्सपर्टीज़ है। केडी सिंह जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है स्टूडियो में। आपके साथ बैठे हुए हैं मिसेस सुखप्रीत थिंड जी, जो कि असिस्टेंट डायरेक्टर के पद पर Mai Bhago armed force preparatory institute में काम कर रही हैं। मैडम, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे स्टूडियो में। और आपके साथ हमारे ऑडियंस में हैं, साथ बैठे हैं lieutenant colonel S S Rai, जिनको भी सेवा मेडल और गैलेंट्री से नवाजा गया है। आप ग्रुप टेस्टिंग ऑफिसर हैं और एसएसबी ट्रेनिंग में भी आपकी एक्सपर्टीज़ है। कर्नल राय, आपका स्वागत है हमारे स्टूडियो में। इसके साथ ही हमारे जो यहाँ पे बच्चे, जो युवा बच्चे यहाँ पे यूनिफॉर्म में बैठे हैं, बच्चों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है इस कार्यक्रम में। मैं चाहूँगी कि एक ज़ोरदार तालियों के साथ आज हम अपनी इस प्रोग्राम की शुरुआत करें।
Thank you so much, धन्यवाद जी। सबसे पहला सवाल जनरल ग्रेवाल जी मेरा आपसे होगा। ये जो Maharaja Ranjit Singh armed force preparatory institute है, पंजाब सरकार ने जो बनाया था, ये कितना पुराना है इसके बारे में और साथ ही इसका मकसद क्या था, इसमें आप प्रकाश डालिए।
Maharaja Ranjit Singh armed forces preparatory institute पाँच साल पुरानी इंस्टीट्यूट है। हमने अप्रैल 2011 में काम शुरू किया। ये इंस्टीट्यूट क्यों बनाई गई? क्योंकि देखने में आया था कि कई सालों से इंडियन आर्मी, नेवी और एयरफोर्स में पंजाब के बच्चे बहुत कम तादाद में जा रहे थे। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि 1967-68 में जिन दिनों में मैंने एनडीए में ट्रेनिंग की थी, नेशनल डिफेंस एकेडमी की तकरीबन 30 परसेंट स्ट्रेंथ पंजाब से होती थी। और 2010 में जब मैं नेशनल डिफेंस एकेडमी में ही डिप्टी कमांडेंट की ड्यूटी कर रहा था तो देखने में आया था कि केवल 2 परसेंट पंजाब के बच्चे एनडीए में हैं। तो ये एक बहुत बड़ी डाउनफॉल थी, आहिस्ता आहिस्ता कम होते गए। तो पंजाब सरकार ने Maharaja Ranjit Singh armed forces preparatory institute बनाई ताकि पंजाब के बच्चों को मौका मिले आर्म्ड फोर्सेस में जाने का। और पिछले पाँच साल में हमने देखा है कि पंजाब में इतना उत्साह बढ़ा है और इतनी ज़्यादा तादाद में बच्चे आगे आ रहे हैं कि ये जो मकसद था ये काफ़ी हद तक मुकम्मल हुआ है। हमारा मकसद है पंजाब के बॉयज़ को क्लास टेन के बाद सिलेक्ट करके ट्रेनिंग देते हैं और हम दो साल का ट्रेनिंग कोर्स कराते हैं जो कि प्लस वन और प्लस टू लेवल पे होता है और साथ ही साथ हम बच्चों को नेशनल डिफेंस एकेडमी के लिए तैयार करते हैं।
जी, आपसे मेरा सवाल है कि महाराजा रंजीत सिंह एकेडमी के तर्ज पर ही ये माई भागो इंस्टीट्यूट का गठन किया गया, क्या डिफरेंस क्या है और कितना पुराना आपका इंस्टीट्यूट है? दोनों इंस्टीट्यूट में क्या फ़र्क है?
इस प्रश्न को दो संदर्भ में देखा जा सकता है। सबसे पहले तो महाराजा रंजीत सिंह एकेडमी की जो उत्कृष्टतम जो सक्सेस रही है उसको मद्देनज़र रखते हुए ये कहा गया कि क्यों ना ये मौका लड़कियों के लिए भी दिया जाए।
जी।
और दूसरा यह है कि पिछले लगभग पाँच वर्षों से पंजाब की बच्चियों के ऊपर बहुत फोकस है। हमारे दानिशमंद चीफ मिनिस्टर साहब इस चीज़ को लेकर आगे बढ़े कि एक ऐसी इंस्टीट्यूट का गठन किया जाए जो कि महाराजा रंजीत सिंह की लाइंस पे हो और बच्चियों को ये मौका दिया जाए कि वो लड़कों के साथ कंधे से कंधा मिलाकर सेना के अंदर अपनी गिनती को बढ़ा सकें।
बिल्कुल ठीक।
तो मकसद जो है वो दोनों इंस्टीट्यूशन का सेम है।
जी।
चूँकि दोनों के लिए जो मापदंड है वो थोड़े अलग हैं, इसलिए हमारी इंस्टीट्यूशन का जो कार्यक्रम है वो तीन साल का है, जहाँ की महाराजा रंजीत सिंह का दो साल।
जी। जी।
तो मकसद दोनों इंस्टीट्यूशन का यही है कि सेना के अंदर, सेना यानी आर्मी, नेवी और एयरफोर्स के अंदर पंजाब से ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में लड़कियों को भेजा जा सके।
जी। जी, तो हम ये कह सकते हैं कि जो महाराजा रंजीत सिंह इंस्टीट्यूट है ये हमारे युवा लड़कों के लिए है और माई भागो इंस्टीट्यूट जो युवा लड़कियों के लिए है। और आपका जो महाराजा रंजीत सिंह इंस्टीट्यूट है उसमें दसवीं के बाद आप बच्चे को लेते हैं अपने इंस्टीट्यूट में, उसको तैयारी करवाते हैं और आप बारहवीं के बाद लड़कियां आती हैं और उनको ग्रेजुएशन के साथ साथ आप तैयारी करवाते हैं।
जी हाँ।
बिल्कुल ठीक है। मैं आपसे ग्रेवाल जी, मैं आपसे एक बात जानना चाहूँगी, इसका प्रोसीजर क्या है? बिकॉज़ बहुत सारे दर्शक इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, उनको बहुत जिज्ञासा हो रही होगी कि कैसे इस इंस्टीट्यूट में दाखिला लिया जा सकता है।
हमारा एडमिशन का प्रोसीजर इस तरीके से है कि हम एक एंट्रेंस टेस्ट करते हैं और ये एंट्रेंस टेस्ट जनवरी के दूसरे हफ्ते में होता है हर साल। इस एंट्रेंस टेस्ट में क्लास टेन लेवल पे इंग्लिश और मैथमेटिक्स का टेस्ट लिया जाता है। इस साल हमारा जब जो एंट्रेंस टेस्ट हुआ 10 जनवरी को, उसमें तकरीबन 2900 बच्चों ने अपियर किया था। एंट्रेंस टेस्ट के रिज़ल्ट के बेसिस पे हम मेरिट लिस्ट बनाते हैं और पहले डेढ़ सौ बच्चे जो हैं उनको इंटरव्यू के लिए बुलाते हैं। ये इंटरव्यूज़ हम जनवरी फरवरी के महीने में करते हैं और उसके बाद हम अपनी फाइनल मेरिट लिस्ट बनाते हैं और हर साल हम 48, 48 बच्चे सिलेक्ट करते हैं। सिलेक्ट किए गए बच्चों का मेडिकल टेस्ट भी किया जाता है ताकि हमारी तसल्ली हो कि ये बच्चे में कोई ऐसा मेडिकल नुक्स ना हो बाद में नेशनल डिफेंस एकेडमी ज्वाइन करने के लिए। तो ये हमारा एंट्रेंस टेस्ट का प्रोसीजर जनवरी में शुरू होता है और अप्रैल के पहले हफ्ते में हमारी फाइनल मेरिट लिस्ट बन जाती है और अप्रैल के तीसरे हफ्ते में बच्चे इंस्टीट्यूट में आकर दाखिला ले लेते हैं और दो साल की ट्रेनिंग शुरू करते हैं। इस साल की जो फाइनल मेरिट लिस्ट है वो अभी तकरीबन तैयार है। 47 बच्चों की सिलेक्शन ऑलरेडी हो चुकी है और एक दो जो मेडिकल केस हैं वो क्लियर होके हमारी फाइनल लिस्ट मुकम्मल हो जाएगी।
जी, तो आप इसका कोई एडवर्टीज़मेंट होता है या कैसे? मैं ये चाहती हूँ और ये आपके मुंह से चा, चाहती हूँ बात जाए दर्शकों तक कि कैसे इसमें ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों में जागरूकता फैले, युवाओं तक बात जाए कि ऐसा इंस्टीट्यूट है जो आपको डिफेंस के लिए तैयार करवाएगा।
हम हर साल नवंबर के महीने में तमाम newspapers, English, Hindi, Punjabi newspapers में एडवर्टाइजमेंट पब्लिश करते हैं।
आजकल काफ़ी जानकारी हो चुकी है, लेकिन हम, हमें बड़ी खुशी है कि इस प्रोग्राम के माध्यम से और भी ज़्यादा जानकारी लोगों को मिलेगी। मैं बताना चाहता हूँ कि जब हमने पहले बैच का एंट्रेंस टेस्ट लिया था तो केवल 400 बच्चों ने एंट्रेंस टेस्ट दिया था। आहिस्ता आहिस्ता ये फिगर बढ़ता गया है और अभी जो छठे कोर्स का एंट्रेंस टेस्ट हुआ है उसमें 2900 बच्चों ने अपियर किया था।
इससे ये हम कह सकते हैं कि जागरूकता फैल रही है, इस इंस्टीट्यूट के बारे में लोगों को पता चल रहा है और जिज्ञासा है लोगों को और बहुत उत्साहित हैं कि इसमें दाखिला ले सकें। तो लेकिन आपकी जो संख्या है, जो नंबर वैकेंसीज़ हैं, वो कितनी होंगी आपके इंस्टीट्यूट में, इस पे थोड़ा आप बताएँ।
जी, हमारे इंस्टीट्यूट में हर साल सिर्फ 48, 48 वैकेंसीज होती हैं। एट अ टाइम हमारे पास दो कोर्स होते हैं, तो 48 और 48, 96 हमारी टोटल स्ट्रेंथ है। ये एक बहुत छोटी छोटा फिगर है, लेकिन इंफ्रास्ट्रक्चर के मुताबिक हम सिर्फ 48 बच्चे हर साल ले सकते हैं।
ठीक है। जनरल आईपी सिंह, मैं आपसे भी यही सवाल दोहराना चाहूँगी कि क्या प्रोसीजर और एंट्रेंस टेस्ट की डेट, एडवर्टीज़मेंट आपके इंस्टीट्यूट का भी उसी तर्ज पे हो रहा है?
जी हाँ, ये जो चयन प्रक्रिया है लड़कियों के लिए, ये लगभग महाराजा रंजीत सिंह इंस्टीट्यूट के समान ही है। ये अपने आप में एक पूर्ण रूप से एक सिस्टम है। संसार अपने सरकार के साथ जितनी अलग अलग संस्थाएं हैं उनके ज़रिए हम लोगों को ये इस इस इंस्टीट्यूट के बारे में खबर दे चुके हैं और लगातार देते रहते हैं। सबसे पहली जो प्रक्रिया है वो है एडवर्टीजमेंट की, जैसे महाराजा रंजीत सिंह इंस्टीट्यूट करती है। हर पेपर के अंदर इस इंस्टीट्यूशन के बारे में मोटे तौर पे खबर और क्या प्रक्रिया है चयन की उसके बारे में बताया जाता है। जहाँ तक पहले बैच का संबंध है वो तो मुकम्मल हो चुका है, लड़कियां अभी पहला साल कंप्लीट करने जा रही हैं। दूसरे बैच की जो चयन की कार्रवाई है ऑलरेडी शुरू हो चुकी है। ये चार श्रेणियों में है। सबसे पहले ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन और एप्लीकेशन होती है, जिसके ज़रिए तमाम पंजाब स्टेट से जितनी लड़कियां हैं जो चाहवान हैं इस इंस्टीट्यूट के लिए, वो ऑनलाइन एप्लीकेशन में नाम दर्ज करती हैं। उसके बाद रिटन टेस्ट होता है जो जनरल इंग्लिश और जनरल अवेयरनेस अवेयरनेस के लेवल का होता है। ये बारहवीं के लेवल का टेस्ट होता है। जब ये टेस्ट का रिजल्ट निकलता है तो मेरी इंस्टीट्यूशन में 25 लड़कियों की जगह है, तो 25 के अनुकूल लगभग पाँच या छः गुना लड़कियों को शॉर्टलिस्ट किया जाता है। दूसरे चरण में उनका साइकोमेट्रिक प्रोफाइलिंग, कॉम्पोजिशन और इंटरव्यू होता है।
तीसरे चरण के अंदर फ़िज़िकल एफिशिएंसी टेस्ट और फाइनली मेडिकल टेस्ट होता है। जब ये तमाम क्रिया कंप्लीट हो जाती है तो इसके अंदर लगभग तीन महीने का समय लगता है और जिसके बाद एक मेरिट लिस्ट तैयार होती है, जिसके चलते 25 लड़कियों को दाखिला मिलता है।
बहुत अच्छी बात है और मैं आप दोनों ही यहाँ पे प्रेस्टीजियस इंस्टीट्यूट के डायरेक्टर साहिबान बैठे हैं, तो मैं बताना चाहूँगी हमारे पंजाब में सारे ज़िलों में जो डिस्ट्रिक्ट गाइडेंस काउंसलर हैं, जो काउंसलिंग, कैरियर काउंसलिंग की बात चल रही है, तो ये ध्यान में आया कि बहुत ही लोगों में, लड़कियों में ख़ास तौर से बहुत जिज्ञासा हुई है डिफेंस को ज्वाइन करने की, लेकिन शायद पंजाब की लड़कियां उतना नंबर भी आपका 25 ही लड़कियों को आप लेते हैं, तो थोड़ी सी निराशा है। उनके एक संदेश भी था कि, और आपसे मेरा ये सवाल भी बन जाता है कि क्यों आपने 25 नंबर इतना कम ही रखा है लड़कियों के लिए, क्यों इसको आप बढ़ा सकते हैं आगे, कुछ ऐसा विचार है आपका?
जहाँ तक डिफेंस सर्विसेज़ का सवाल है, किसी भी लड़की के लिए एक कमीशन ऑफिसर बनने के लिए लगभग सात अलग अलग तरीके हैं।
जी।
सबसे पहला है मेडिकल कोर में। ना मेडिकल कोर हमारे देश के अंदर बहुत अरसे से चल रहा है, जहाँ लड़कियाँ जो हैं इस इस एंट्री के मुताबिक जाती हैं। लेकिन ये बाकी जो डिफेंस सर्विसेज़ है उनसे थोड़ा सा हट के है, जो कि सेंट्रल पीएमटी एग्ज़ाम होता है, उसके चलते उनका अपना एग्ज़ाम होता है और उनकी एक तो ये।
जी जी।
दूसरा है army nursing service, army navy air force nursing service, जिसके अंदर जो लड़कियाँ हैं या तो नर्सिंग में ग्रेजुएशन करती हैं या मिलिट्री नर्सिंग कॉलेज जो जालंधर में है वहाँ से ग्रेजुएट होके नर्सिंग के ज़रिए कमीशन लेती हैं। माई भागो इंस्टीट्यूशन के अंदर तीन साल की ट्रेनिंग है, जिसके अंदर ध्यान केवल ग्रेजुएशन पर केंद्रित है। इसका मतलब यह हुआ कि जो लॉ क्वालिफाइड लड़कियाँ हैं, जिनका कि सिलेबस लगभग साढ़े चार पाँच साल का होता है, उनको हम तैयार नहीं करते।
जी। जी।
उतनी वैकेंसीज कम हो गई, मेडिकल की कम हो गई, नर्सिंग की कम हो गई, लॉ की कम हो गई।
ओके।
इसके बाद टेक्निकल एंट्रीज हैं, engineers, signals, EME, air defence, उसके लिए बी टेक की क्वालिफिकेशन जो है, डिग्री है, ज़रूरी है।
जी, ये डिग्री होनी चाहिए। जी।
उसके लिए भी आपने देखा है कि लगभग साढ़े चार पाँच साल का वक्त लगता है। ये इंस्टीट्यूशन जो है केवल तीन साल की ट्रेनिंग देती है और देयरफॉर तमाम जो ध्यान है वो केवल उन एंट्रीज पर है जिनके लिए मिनिमम रिक्वायरमेंट ग्रेजुएशन की है।
जी।
वो एंट्रियां बनती हैं army service corps, army ordnance corps, Intelligence corps general duties, air force में ground duties, logistics, air traffic control और वो लड़कियाँ जिनका टेन प्लस टू के अंदर पीसीएम सब्जेक्ट है वो भी टेक्निकल एंट्रीज के लिए ट्राई कर सकती हैं और एयरफोर्स में फ्लाइंग जा सकती। माई भागों की लड़कियाँ जो है नेवी में फिलहाल नहीं जा सकती क्योंकि नेवी ने न्यूनतम क्वालिफिकेशन जो है बीटेक रखी है।
जी।
एडम ड्यूटी के लिए, लॉजिस्टिक्स के लिए और एग्जीक्यूटिव ड्यूटीज़ के लिए उन्होंने मिनिमम क्वालिफिकेशन बीटेक रखी हुई। ये इंस्टीट्यूशन केवल तीन साल की है, इसलिए यहाँ पर तो उसके अनुकूल अगर आप देखो तो तकरीबन 25 का जो फिगर है वो बनता है।
जी। तो अब जी। बनता है, ठीक है। अगर मान लीजिए ये टेक्निकल एक्सपर्टीज़ ले लेते हैं हमारे युव लड़कियाँ हमारी, ख़ास तौर से आपसे सवाल है, तो उसके बाद आप उन्हें क्या गाइड करते हैं? कोई अगर कोई सलाह गाइडेंस आपसे चाहिए हो, या फिर आपके में जैसे आपने बताया कि बारहवीं के बाद जो लड़कियाँ दाखिला ले लेती हैं आपके इंस्टीट्यूट में, एग्ज़ाम क्लियर कर लेती हैं, आप उन्हीं को तैयारी करवाते हैं, आपका फोकस उन्हीं पच्चीस लड़कियों पे होता है?
जहाँ तक औपचारिकता का संबंध है, फोकस केवल उन लड़कियों पे है जिन्होंने ये टेस्ट पास किया है।
जी। ठीक है।
अदरवाइज हाल ही में पिछले चार महीनों के अंदर काउंसलर्स के मेरा ख्याल है पाँच या छः ट्रिप्स हमारी इंस्टीट्यूशन में लगे हैं जहाँ पे उनके इसी इसी प्रकार के सवाल थे।
जी।
तो जहाँ तक केवल गाइडेंस के साथ ताल्लुक है, महाराजा रंजीत सिंह एकेडमी के डायरेक्टर साहब और मैं, हम दोनों ही उस दिशा में काम कर सकते हैं और करते हैं।
जी।
जो भी किसी को कोई गाइडेंस चाहिए होती है मैंने ज़रूर देते हैं, लेकिन कोई औपचारिक ढंग से कि उनके लिए कोई स्पेशल कैप्सूल वगैरह ऐसा फिलहाल हम कोई नहीं करते।
जी, बहुत बहुत अच्छी। अभी फ़िलहाल नहीं है, कोई बात नहीं। आपसे डायरेक्टर साहब मेरा सवाल होगा कि आपके 48 एंट्रीज़ आपके पास आती हैं, आपका ये पाँच साल पूरे हो चुके हैं इस इंस्टीट्यूट के, तकरीबन हो गए हैं, तो आपका क्या तजुर्बा रहा है कि ये जो 48 एंट्रीज़ स्टार्टिंग में आती हैं, क्या साल के अंत तक जब तक इन्हें एनडीए एग्ज़ाम देना होता है सारे बच्चे कायम रहते हैं?
जी जी।
अभी मेरा सवाल मैं बच्चों से भी जाके करूंगी ऑडियंस में, लेकिन फ़िलहाल मैं आपसे जानना चाहूँगी।
देखिए, नेशनल डिफेंस एकेडमी में एंट्री लेना एक बहुत टफ प्रोसीजर है। पूरे इंडिया में हर साल चार से पाँच लाख बच्चे अपेयर करते हैं और only about 320 eventually get selected. तो हम ये नहीं कह सकते कि हमारे सारे बच्चे नेशनल डिफेंस एकेडमी में जाते हैं। आज की तारीख में सिचुएशन ये है कि तकरीबन 50 परसेंट हमारे बच्चे एनडीए चले जाते हैं। जो बच्चे एनडीए नहीं जा सकते उनको हम इनकरेज करते हैं कि आप कॉलेज में जाएं और उधर से भी एनडीए का एग्ज़ाम देते रहें जब तक कि आपकी एज आपके साथ हो। और उसके बावजूद जब ग्रेजुएशन पूरी हो जाती है तो सीडीएस के लिए भी अपेयर कर सकते हैं। तो आज की तारीख में पोजीशन यह है कि तकरीबन 50 परसेंट बच्चे हमारे नेशनल डिफेंस एकेडमी में चले जाते हैं जबकि वो यहाँ ट्रेनिंग कर रहे होते हैं।
जी। जी।
और अगर वो बाद में यही मौका लेना चाहें, दोबारा टेस्ट देना चाहें, उसकी भी ट्रेनिंग हम उनकी करवाते रहते हैं।
जी। अ, मेरा सवाल था कि जैसे 48 ने एंट्रीज आपने लिए बच्चे, तो जब ये एनडीए के एग्ज़ाम अपीयर हो रहे हैं तो ऐसा तो नहीं कि टफ इनको आप ट्रेन करते हैं तो 48 के 28 या 30 कुछ ड्रॉप आउट हो जाते हों, ऐसा भी कोई केस आया है कि आपकी या पूरे 48 आपके रहते हैं?
नहीं, some drop outs do take place. मेरा तजुर्बा ऐसे है कि uh, कुछ बच्चे जो घर से बाहर पहली बार आए हों वो थोड़ी होम सिकनेस महसूस करते हैं और पहले एक दो महीने में ही छूट जाते हैं।
जी, ठीक है,
uh, उसके बाद कुछ बच्चे जो कुछ देर पढ़ाई करें और अपने आप को ज़्यादा कमज़ोर समझें या उनको जल्दी सवेरे उठने की आदत ना हो, पीटी करने की आदत ना हो, थोड़ा आराम पसंद हो, तो एक दो बच्चे ऐसे छोड़ जाते हैं। और आम तौर पे मैंने देख मेरे देखने में आया है कि जब हम कोर्स शुरू करते हैं तो 48 होता है और जब तक कोर्स मुकम्मल होता है तो तीन चार ड्रॉप आउट्स हो जाते हैं।
हो जाते हैं। इसके संबंध में मेरा सवाल होगा, हमारे ऑडियंस में ब्रिगेडियर केडी सिंह जी बैठे हुए हैं, आप साइकोलॉजिस्ट भी हैं इंस्टीट्यूट में, तो आपका इसमें क्या रोल होता है? मोटिवेट करते हैं या बच्चों को, because ये बहुत अच्छा एक अपॉर्चुनिटी है, ये बच्चे कई बार नादान होते हैं, युवा होमसिक फील करते हैं और ड्रॉप आउट कर जाते हैं, तो आप किस तरह से इन्हें मोटिवेट करते हैं? क्या ये भी आपका रोल होता है इंस्टीट्यूट में?
यस, मैं uh, ये कहना चाहूँगा कि आर्म्ड फोर्सेस में आर्मी नेवी एयरफोर्स में आने के लिए सबसे पहले तो मैंडेटरी है कि सर्विसेज सिलेक्शन बोर्ड को कैडेट पास करे।
जी।
जब वो कर लेता है, उसी में हाँ, जो कैडेट हम लेते हैं, हम उनको जो ट्रेनिंग दे रहे हैं वो सर्विसेज सिलेक्शन बोर्ड <coughs> के अकॉर्डिंग से अकॉर्डिंग कर रहे हैं, उनको ट्रेन कर रहे हैं। बेसिकली बेसिक इंटेलिजेंस जो उनकी है ओआईआर में, उसके बाद उनके attitudes, behaviour, overt and covert qualities, उनकी जो क्वालिटी ऑफ थॉट प्रोसेस है किस तरह का है, वो सब चीज़ें जो हैं हम देख रहे हैं।
जी।
इसके अलावा हम देखते हैं मोटिवेशन, जैसे आपने पूछा।
जी।
अभी जो मोटिवेशन है ये बहुत ज़रूरी है कि एक कैडेट जो है उसको मोटिवेशन होना चाहिए for his organisation to join Indian Army, और उसमें जोश होना चाहिए कि जो भी वो कर रहा है, चाहे वो अकेडमिक्स कर रहा है या स्पोर्ट्स कर रहा है, तो हमारे पास जो बैटरी ऑफ टेस्ट्स हैं, हम उसको बैटरी ऑफ टेस्ट्स हमारे पास हैं साइकोलॉजिकल टेस्टिंग के, हम उसको टेस्ट एडमिनिस्ट्रेट करते हैं और पहले पता लगाते हैं कि कुछ कौन से कैंडिडेट जो कमज़ोर हैं।
जी। जी। जी।
फिर जो कमज़ोर कैंडिडेट हम आइडेंटिफाई कर लेते हैं उनको फिर हम थोड़ा एम्फोसिस देते हैं मोटिवेशनल ट्रेनिंग, लीडरशिप ट्रेनिंग और पर्सनैलिटी डेवलपमेंट के ऊपर थोड़ा ज़्यादा जोर देते हैं।
जी, बहुत बड़ा ये रोल है ब्रिगेडियर साहब, बिकॉज़ मुझे लगता है जो बच्चे आ चुके हैं, आपके इंस्टीट्यूट में दाखिला ले चुके हैं, जब भी ये डिमोटिवेट होते हैं, और मुझे लगता है ये कोई एक सेशन का काम नहीं है, ये लगातार चलने वाला काम है कि लगातार मोटिवेट आप करते रहें और जो गोल्डन अपॉर्चुनिटी इन्हें मिली है वो कुछ बन के यहाँ से कुछ सीख के आगे निकलें।
यस, हाँ जी, बेहतर।
Thank you so much. Madam Sukhpreet ji, आप असिस्टेंट डायरेक्टर हैं माई भागो इंस्टीट्यूट में। uh, इसी से जुड़ा दूसरा सवाल है, हॉस्टल का भी आपके पास इंचार्ज है, आप ट्रेनिंग का भी मॉड्यूल को देखती हैं। पहला मेरा सवाल हॉस्टल से रिलेटेड है। ये सारे बच्चे जो लड़कियां हैं, ख़ास तौर से मैं माई भागो इंस्टीट्यूट से आप हैं, ये लड़कियां रह रही हैं, इनको जो नॉस्टैल्जिक और जो होमसिक की फीलिंग बहुत ही कॉमन बात है, लड़कियां थोड़ी नाजुक भी होती हैं घर से दूर आके, तो क्या उनको किस तरीके की सुविधाएं हॉस्टल में मिलती हैं? क्या कुछ खास सुविधाएं हैं या दूसरे हॉस्टल्स की तरह हैं? इस पर थोड़ा सा प्रकाश डालिए।
हाँ जी मैम, हॉस्टल की फैसिलिटीज़ जहाँ तक उसका बात है बहुत ही बेहतरीन है। हर एक कैडेट को एक इंडिविजुअल कमरा दिया गया है, अटैच्ड वॉशरूम है, उसके साथ स्टडी है, वाईफाई कनेक्टिविटी है।
जी।
ये तो इंडिविजुअल हो गया। इसके अलावा हॉस्टल के प्रेमाइसेस में ही जिम्नेजियम है, मेस फैसिलिटी है, और जैसे आप बाहर निकलते हैं हॉस्टल से हमारे प्ले ग्राउंड्स हैं, टीम गेम्स के लिए भी वॉलीबॉल, बास्केटबॉल, हॉकी और बैडमिंटन, ये सारी फैसिलिटीज़ हम उन्हें प्रोवाइड करते हैं।
जी। जी।
और जहाँ तक नॉस्टैल्जिक और होम सिकनेस का सवाल है, that is very natural for girls.
जी।
तो हम फ्रीक्वेंट काउंसलिंग सेशंस रखते हैं उनके लिए, मैं भी और डायरेक्टर सर भी हमारे साथ, और हम पेरेंट्स का इंटरेक्शन भी उनकी जो फ्रीक्वेंसी है वो भी ज़्यादा रखते हैं। तो ऐसे हम हैंडल करते हैं इन चीज़ों को।
इनको कोई बीच में छुट्टी ऑफ भी दिया जाता है या हॉस्टल से क्या सिस्टम होता है या लगातार ये रहते हैं, क्या शेड्यूल होता है?
बिल्कुल बिल्कुल, इनके छुट्टी का सिस्टम ये M C M D A V में अपनी ग्रेजुएशन करते हैं, बेसिक ग्रेजुएशन, तो जब वहाँ पर छुट्टियाँ होती हैं तो हम हॉस्टल से भी इनको ऑफ कर देते हैं।
जी।
तो हमारा ट्रेनिंग मॉड्यूल जो करिकुलम बना हुआ है वो उसके साथ सिंक्रोनाइज्ड होता है इनके कॉलेज की वेकेशंस और छुट्टियों के साथ।
अच्छा। अच्छा। जी ठीक है। आपसे गृह I P Singh ji, आपसे सवाल है कि जैसे ये एमसीएम में लड़कियां पढ़ रही हैं, तो ये आपका टाई अप एक ही कॉलेज के साथ हुआ है या एवरी ईयर, अभी तो आपका पहला बैच है जो पहुंचा है, ये आगे आने वाले बैच भी एमसीएम से ही इनका ग्रेजुएशन की जाएगी?
ये इंस्टीट्यूट जो है एक बड़ी अनोखी सी इंस्टीट्यूट है, क्योंकि इसके अंदर दो अलग श्रेणियों में ट्रेनिंग होती है।
जी। जी।
एक तो है हार्ड कोर एकेडमिक और दूसरी है ऑफिसर बनने के लिए उन गुणांकों को तैयार करना।
तैयारी। जी।
तो जहाँ तक एकेडमिक का सवाल है, हमारे पास चंडीगढ़ में कई ऑप्शंस थे।
जी।
ये ऑप्शंस मेरे ही जो सीनियर हैं डायरेक्टर जनरल की हैसियत से भी, इन्होंने तमाम कॉलेज का सर्वे किया और इस निष्कर्ष पे पहुँचे कि सबसे बेहतरीन कॉलेज जो है चंडीगढ़ का वो है M C M D A V college.
जी।
और चूँकि इन लड़कियों को हम ये प्रयास कर रहे हैं कि इनको सबसे बेहतरीन और सबसे उत्कृष्ट किस्म की सहूलतें जो हैं वो मुहैया की जाएं, इसलिए उस कॉलेज को शॉर्टलिस्ट किया गया।
जी, तो इसके लिए जब ये इनका एंट्रेंस टेस्ट क्लियर कर लेते हैं तो ये जिम्मेदारी आपके इंस्टीट्यूट की है कि एमसीएम में दाखिला लेना या इनका पर्सनल इन्हें लेना होता है?
और बाकायदा नहीं, बाकायदा ही हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, क्योंकि हमारा उनके साथ एक परमानेंट कॉन्ट्रैक्ट है, एक टाई अप टाई अप है, तो उन्हीं का स्टाफ जो है हमारे इंस्टीट्यूशन में आता है, वहाँ पर परफॉर्मेंस वगैरह लेके आते हैं, वहाँ पर काउंसलिंग की जाती है और बच्चियों के पास ऑप्शन है बीए, बीएससी, कोई भी सब्जेक्ट्स चुन सकते हैं, वो तमाम सब्जेक्ट्स के ऑप्शन जो हैं वो दे देते हैं।
जी। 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 कोई भी सब्जेक्ट ले, किसी भी स्ट्रीम में। जी।
लेकिन अल्टीमेटली मेरा अनुभव ये है, जैसे फ़िलहाल मेरी 25 की 25 बच्चियां जो हैं ये तमाम आर्ट्स साइड प्रेफर कर रही हैं, कि उसके चलते, क्योंकि जब आप फौज में ऑफिसर बनती हैं तो बीएससी है या बीए है उससे कोई ज़्यादा संबंध नहीं है, एक ग्रेजुएशन होना बहुत ज़रूरी है।
जी। जी। बिल्कुल ठीक। जी। हम्म।
और उसके चलते जब आप ग्रेजुएट कोर्स को परसू करती हैं, बीए का कोर्स, तो आपके पास इतना वक्त होता है कि आप एकेडमी की बाकी जितनी एक्टिविटीज़ हैं उनके अंदर भरपूर तरीके से शामिल हो सकती हैं।
जी।
तो ये एमसीएम के साथ टाई अप इसलिए है।
बिल्कुल ठीक है।
और बाकी जहाँ पर एकेडमी के अंदर जितनी ट्रेनिंग है उसके लिए हमारे पास स्टाफ जो है कुछ आउटसोर्स किया जाता है, कुछ हम महाराजा रंजीत के साथ शेयर करते हैं, कुछ हमारे पास अपने।
जी। ठीक है। ठीक है। आपसे ग्रेवाल जी मेरा क्वेश्चन है कि आपके जो बच्चे हैं, लड़के हैं, इनका किस स्कूल के साथ, ये कहाँ अपना इलेवेंथ और ट्वेल्थ किस स्कूल से कर रहे हैं?
इलेवेंथ और ट्वेल्थ की पढ़ाई के लिए हमारा अरेंजमेंट है शेमरॉक सीनियर सेकेंडरी स्कूल, जो कि सेक्टर 69 मोहाली में है, सेक्टर 66 मोहाली में है।
जी।
हमारा कॉन्ट्रैक्चुअल अरेंजमेंट इनके साथ लगातार 2011 से चल रहा है और ये बहुत अच्छी सिखलाई देते हैं। सारे के सारे बच्चे फिज़िक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स पीसीएम सब्जेक्ट्स में पढ़ते हैं नॉन मेडिकल स्ट्रीम में, क्योंकि ये सब्जेक्ट्स सबसे ज़्यादा ज़रूरी हैं नेशनल डिफेंस एकेडमी का एग्ज़ाम क्लियर करने के लिए।
जी। एक चीज़ में आप दोनों डायरेक्टर्स इंस्टीट्यूट के हमारे आगे बैठे हुए हैं, मैं ये बात जानना चाहूँगी आपसे कि फाइनेंशियल इम्प्लीकेशंस क्या हैं। ये जो पहले मैं आपसे ही जान लूँगी कि जो बच्चे ये दाखिला लेते हैं, ये अपना खर्चा करते हैं पूरा, जितनी सिखलाई ट्रेनिंग प्रोग्राम होती है, या इंस्टीट्यूट बेयर करता है?
रहन सहन, प्रशिक्षण, ड्रेस, यूनिफॉर्म, हर किस्म की फैसिलिटी जो है स्कॉलरशिप पे है।
जी।
उसका तमाम खर्चा जो है पंजाब सरकार जो है इसको लगती है।
जी सारा। जी।
जहाँ तक बच्चियों का सवाल है, ये कुछ पैसा ज़रूर जमा करती हैं। ये पैसा है एक तो यूनिवर्सिटी रूल्स के मुताबिक कॉलेज का एनुअल फीस जो लगभग बारह तेरह हज़ार रुपया होता है।
जी। जी।
इसके अलावा जो उनके एग्जामिनेशन फ़ीस या प्रैक्टिकल फ़ीस, कुल मिला के साल भर का खर्चा जो है बच्चियों के लिए अठारह हज़ार के करीब होता है।
जी।
इसके अलावा जेब खर्च के लिए हर महीने साढ़े सात सौ रुपया जो है वो भी घर से लाती है। इसके अलावा कोई भी खर्चा जो है किसी किस्म का बच्चियों से नहीं लिया जाता।
बहुत अच्छी बात है और मुझे उम्मीद है शायद महाराजा रंजीत सिंह इंस्टीट्यूट में भी यही होगा सारा टोटल एक्सपेंसेस।
जी हाँ, हमारा अरेंजमेंट भी बिल्कुल इसी तरीके से है कि सिर्फ स्कूल फीस का खर्चा, स्कूल की किताबों का खर्चा और जो पॉकेट मनी जेब खर्च है वो पेरेंट्स को देना पड़ता है, बाकी तमाम खर्चा पंजाब सरकार की तरफ से होता है।
जी।
मैं सिर्फ आपको अंदाज़ा देना चाहता हूँ कि एट एन एवरेज हम हर कैडेट के ऊपर हर साल तकरीबन 1.3 लाख रुपीस खर्च करते हैं, जो कि पंजाब सरकार की तरफ से दिया जाता है।
बहुत बड़ा पंजाब सरकार की ओर से सराहनीय कदम है और बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है हमारे युवाओं के लिए। इतनी कोशिश कर रही है सरकार कि आप सबको एक सही राह मिले, सही ऑप्शन मिले और आप तैयारी करें। हमारे ऑडियंस में हमारे साथ कर्नल राय बैठे हुए हैं, आप ग्रुप टेस्टिंग ऑफिसर हैं। मैं आपसे जानना चाहूँगी एग्जैक्टली आपका इन बच्चों के साथ क्या रोल होता है, आप किस तरीके की तैयारी करवाते हैं कर्नल राय?
मैम ऐसा है कि हमारी जो आर्मी है, हमारी ऑर्गेनाइजेशन है, it's basically team effort, it's a group.
जी। ji.
तो हम लोग जो हम बच्चों को ट्रेनिंग देते हैं that is basically group dynamics, कि एक बच्चा ग्रुप के अंदर कैसे काम करता है, इंडिविजुअली कैसे काम करता है, किसी भी टाइप का टास्क मिले उसका कंट्रीब्यूशन क्या है टुवर्ड्स the achievement Of जो भी टास्क दिया जाता है ग्रुप को।
जी। जी। ji. जी।
पहले हम लोग देखते हैं कि ग्रुप के अंदर कैसे काम कर रहा है, फिर ग्रुप को छोटा किया जाता है, हाफ ग्रुप किया जाता है, फिर इंडिविजुअली देखा जाता है, एंड अगेन फिर उस इंडिविजुअल को पूरे ग्रुप के अंदर उसका परफॉर्मेंस कैसे आता है।
जी। जी। तो आप
तो बेसिकली ग्रुप डायनामिक्स हम देखते हैं।
ठीक है, तो ये बच्चे तो एकदम रॉ होते हैं, आप इनको, आपको कोई डिफ़िकल्टी फेस करनी पड़ती है इनको इस तरीके की तैयारी करवाने में, इनकी टेस्टिंग करने में या कुछ?
ज़्यादा नहीं मैम, आज की जनरेशन काफ़ी तेज़ है, तो समझ जाते हैं ये लोग।
जी। अच्छा जी, ठीक, so nice, thank you so much. मैं अब चाहूँगी ऑडियंस में बच्चों के पास जाके इनसे कुछ सवाल करना, इन, इनसे जानना। मुझे सारे जो यहाँ बच्चे बैठे हुए हैं, स्पेशली जो माई भागो इंस्टीट्यूट और यहाँ के आए हुए हैं, सभी आप कई साल पूरे कर चुके हैं। बेटा मैं आपसे ही पहले सवाल करूँगी कि आ, आपने इस इंस्टीट्यूट में कितने दिन हो गए हैं आपको आए हुए?
मैम मुझे इस इंस्टीट्यूट में पूरा एक साल कंप्लीट होने जा रहा है ट्वेंटी थर्ड अप्रैल को।
जी, गुड। आपने कोई अपनी पर्सनालिटी में, अपनी ज़िंदगी में कोई चेंज महसूस किया है?
यस मैम, पूरे एक साल में एक बॉय से एक जेंटलमैन की ओर जो कन्वर्जन है वो हमारा हुआ है।
जी, ग्रेट।
हमारी पर्सनैलिटी डेवलप हुई है, हमारी लीडरशिप डेवलप हुई है, हमारी गेम स्किल्स बढ़े हैं।
जी जी, हम्म,
हमने एक ओवरऑल जो है physical strength, mental strength, hard work, ये सारी चीज़ें सीखी हैं कि घर से बाहर रहकर हम कैसे इस कॉम्पिटिटिव वर्ल्ड में अपने आप को ग्रूम कर सकते
जी, बहुत अच्छी बात है। और बेटा ये सारी क्वालिटीज़ मुझे लगता है कि एक सक्सेसफुल लाइफ के लिए बहुत ज़रूरी भी हैं। मैं क्या जान सकती हूँ ये जो बैच आपने ये लगाए हुए हैं या किसी खास बात के लिए आपको मिले?
जी मैम, ये जो बैच देख रहे हैं गोल्डन कलर का, इसे हम हमारे इंस्टीट्यूट में एकेडमिक टॉर्च कहते हैं।
जी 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 जी
ये 85 percent above non medical stream में जो जो कि प्लस वन है उसमें स्कोर करने पर मिलता है।
जी,
और ये इधर वाला है, इसे हम पीटी बैच कहते हैं।
अच्छा, हम्म, ठीक है,
ये हमारे यहाँ के पीटी टेस्ट होते हैं और वो तीन लेवल के होते हैं।
हम्म,
लेवल वन जो कि बेसिक पीटी टेस्ट, उससे ऊपर level two higher and then excellence.
ठीक है,
Excellence PT test clear करने पर यह बैच मिलता है। और ये पीटी टेस्ट बिल्कुल वही है जो एनडीए में है थर्ड टर्म में। मीन्स हमारा इंस्टीट्यूट काफ़ी हद तक जो एनडीए का सिस्टम है फॉलो कर रहा है।
बहुत अच्छी, बहुत अच्छी बात है। और साथ साथ इससे पता चलता है बहुत एक अच्छे स्टूडेंट हो। All the best to you. Thank you बेटा। मैं लड़कियों से जानना चाहूँगी, आज हमारे सामने यहाँ यूनिफॉर्म में बहुत सारी स्मार्ट गर्ल्स बैठी हुई हैं। मैं सवाल आपसे बेटा करना चाहूँगी, आपको कितना टाइम हो गया है इस इंस्टीट्यूट में?
मैम अभी अप्रैल का मंथ है और इस इस इंस्टीट्यूट में आए हुए मुझे नाइन मंथ्स होने वाले हैं।
ठीक है, आपको कैसा लग रहा है यहाँ पे?
यस मैम। मैम बहुत अच्छा लग रहा है। मतलब एक नॉर्मल गर्ल से यहाँ पे आना, यहाँ पे हमारी इतनी अच्छी ग्रूमिंग हो रही है, हमारी पर्सनालिटी इतनी ज़्यादा डेवलप हो रही है।
ठीक है,
अ, हमारे डायरेक्टर सर, हमारी जो असिस्टेंट डायरेक्टर हैं, उन्होंने बिल्कुल हमें फ़ील नहीं होने दिया कि मतलब इतनी दूर हम घर से आके यहाँ पे मतलब ट्रेनिंग कर रहे हैं।
हम्म, बहुत होमली एटमॉस्फेयर भी मिलता है और साथ साथ ट्रेनिंग भी आपको दी जाती है।
Yes ma'am. Yes ma'am.
कौन से ज़िले से आप आए हो?
Ma'am I am from Pathankot. Yes ma'am.
Pathankot से, बहुत दूर भी है लेकिन आपको बहुत अच्छी फीलिंग हो रही है।
Yes yes ma'am.
Thank you बेटा, best of luck.
Thank you ma'am.
आप में से बीच में आपसे मैं बेटा जानना चाहूँगी, आपने अपनी पर्सनालिटी में कोई मेजर चेंज महसूस करा?
जी मैम।
जी
मैम यहाँ आने से पहले इतना डिसिप्लिन नहीं था मेरे में एंड इतने जल्दी भी नहीं उठते थे।
जी,
बट मैम यहाँ आने के बाद रोज़ सुबह पाँच बजे उठते हैं एंड मैम उसके बाद फ़िज़िकल एक्सरसाइजेज होती हैं।
ठीक, हाँ।
अब डिसिप्लिन भी आ गया है हमें।
तो आपको क्या लगता है डिसिप्लिन बहुत ज़रूरी है लाइफ के लिए? अच्छा Feel होता है कि लगता है कि ना आते तो घर पे आराम से सोते, ऐसा तो नहीं?
Yes ma'am. No ma'am.
अच्छा
मैम डिसिप्लिन बहुत ज़रूरी है हमारी लाइफ में।
अच्छा,
मैम डिसिप्लिन के बिना कुछ भी नहीं है।
ठीक है, थैंक यू सो मच बेटा, बैठो।
पीछे से यंग बॉयज़ बैठे हुए हैं जो future army defence services join करने जा रहे हैं। आप लोगों से एक सवाल है कि आप लोगों की आने वाले एग्ज़ाम में जो आपको अपीयर होना है उसकी कैसी तैयारी हुई है और कितना आप तैयार हैं, आपसे मैं जानना चाहूँगी। जी, कितनी तैयारी आपने की है कि आप जो एग्ज़ाम एनडीए का देंगे उसको कितना कर पाएंगे?
Yes ma'am. मैम हम अपने लिए तैयारी, हम अपनी तैयारी तो कर ही रहे हैं, हम सेल्फ स्टडी और मैम इंस्टीट्यूट हमें इम्पैक्ट कोचिंग क्लासेस से क्लासेस प्रोवाइड कर रहे हैं।
जी।
सो हम हमारी मैथमेटिक्स की क्लासेस स्टार्ट हो चुकी हैं।
हम्म।
सो हम मैथ्स की तैयारी काफ़ी बढ़िया कर रहे हैं क्योंकि मैथ्स का एग्ज़ाम करना इट्स डिफ़िकल्ट कंसिडर किया जाता है।
ठीक है।
और मैम अब नेक्स्ट मंथ से हमारी जीटी की क्लासेस भी शुरू हो रही हैं, तो हम इंस्टीट्यूट हमारी पूरी हेल्प कर रहा है।
हम्म।
हम Yes ma'am.
आप नॉन मेडिकल हो? non Medical लिए, ठीक है। तो आपका बेसिक एम क्या है, आर्मी ही ज्वाइन करना है पूरी तरह?
No ma'am, I am air force aspirant.
अच्छा, एयरफोर्स आपको ज्वाइन करना है, गुड।
Yes ma'am.
तो उसके लिए आप पूरी तरह से तैयारी कर रहे हैं और आपको पूरा इंस्टीट्यूट से हेल्प मिल रही है, ठीक है।
Yes yes ma'am.
Thank you so much, all the best. यहाँ पे जो लड़कियाँ बैठी हुई हैं, बहुत ही डायनामिक पर्सनालिटी, मुझे तो सवाल पूछने से पहले ही आप सबकी दिख रही है। मैं जानना चाहूँगी जो हॉस्टल की लाइफ आपकी है, कैसा आपको लगता है? मैं आपसे फूड के बारे में, आप माइक दीजिएगा, सवाल करूंगी कि आपको खाना कैसा मिलता है? Do you get nutritious food और क्या रूटीन होता है आपका?
हमारा रूटीन बेसिकली हम लोग फाइव ओ क्लॉक उठते हैं, उसके बाद पीटी होती है, कॉलेज के लिए रेडी होते हैं और एवरी डे डिफरेंट फूड मिलता है, डेफिनेटली न्यूट्रिशियस फूड मिलता है, दलिया एंड अदर थिंग्स, मतलब मील्स हमारी बहुत अच्छी होती हैं, टोटल हाइजीनिक होता है, सैनिटेशन होती है and hostel life is amazing.
जी। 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 ठीक है। Change होता है जो आपका जो मील है उसका मेन्यू है वो चेंज होता है या एक ही में?
Every day different meals होती हैं, morning, afternoon, dinner every day different होता है।
okay, हम्म, जी, ठीक है, थैंक यू सो मच। आप पीछे से आप बताओगे, आपसे सवाल है कि आपको कोई डिफ़िकल्टी ड्यूरिंग ट्रेनिंग, बिकॉज जो ट्रेनिंग है ऐसा माना जाता है कि जो डिफेंस की ट्रेनिंग है वो लड़कियों के लिए पहले माना जाता था टफ होती है, आजकल तो बहुत सारी लड़कियां आगे आ रही हैं। कोई आपको डिफ़िकल्टी, कठिनाई कुछ महसूस हुई?
मैम स्टार्टिंग में डिफ़िकल्ट लगा, but मैम फिज़िकल एक्सरसाइजेस स्टार्टिंग में लगा, बट हमारे साथ डायरेक्टर सर और असिस्टेंट डायरेक्टर मैम है, उन्होंने हमें इतना हेल्प किया और स्लोली स्लोली सब कुछ we started doing it regularly और सब कुछ हमें आसानी से, हम अब हम रोज़ करते हैं तो अब हमें सब कुछ आसान लगता है।
क्या डिफ़िकल्ट लगा आपको? जी। आप अब कंफर्टेबल हो चुके हो और सारी जो फिजिकल एक्सरसाइज जो ट्रेनिंग है उसको कर पा रहे हो और आप अच्छा महसूस करते हो।
Yes ma'am. जी ma'am.
Thank you so much, thank you जी। uh, मेरा मेजर जनरल आईपी सिंह जी से एक सवाल है। बच्चों को, जो लड़कियों को ख़ास तौर से जो फिज़िकल ट्रेनिंग के लिए आप प्रिपेयर करते हैं, क्या उसमें कोई स्कोप योगा का भी आप क्लासेस देते हैं, कुछ मेडिटेशन, बिकॉज जो मेंटल हेल्थ कहते हैं इससे ही डेवलप होती है, इसका भी कोई आपके इंस्टीट्यूट में स्कोप है? जी।
जहाँ तक फौज के अंदर ऑफिसर की हैसियत है, भले वो एक पुरुष हो या एक नारी हो, उनको पूर्ण रूप से शारीरिक स्वास्थ्य जो है उनके लिए बहुत अनिवार्य है।
जी।
और इसके लिए केवल फिजिकल ट्रेनिंग ही पर्याप्त नहीं है।
जी।
फिजिकल ट्रेनिंग के अंदर पीटी, गेम्स, मेडिटेशन, ध्यान, योगा और एरोबिक्स और इसके साथ ही एक खास दिशा में जिम ट्रेनिंग जो है शामिल है।
जी। जी। अच्छा जी।
आ, मेरे जो साथी इंस्टीट्यूट है हमारी, वहाँ पर स्विमिंग भी है, तो लड़कियों के लिए स्विमिंग भी जल्द ही शुरू की जाएगी।
जी।
मतलब एक कंप्लीट सिस्टम है फिजिकल फिटनेस का और वेल बीइंग का। और वेल बीइंग के अंदर योगा का तो एक बहुत उत्कृष्ट स्थान है।
ठीक है। जी।
इन बच्चियों की लगभग एक महीना के लिए योगा क्लासेस चली थी, अब इनको अगले साल से दोबारा एक सिस्टम के अंदर लाया जाएगा।
जी। बिल्कुल ठीक है। मैं महाराजा रंजीत सिंह से ब्रिगेडियर के डी सिंह जी से एक सवाल करना चाहूँगी। जो आपके ये बच्चे हैं दसवीं के बाद आपके इंस्टीट्यूट में दाखिला ले लेते हैं, बहुत ही टेंडर एज है, बहुत ही इनकी एडोलेसेंट प्रॉब्लम भी आ सकती हैं, ये थोड़ा अनकंफर्टेबल भी हो सकते हैं। आजकल जैसे आपको पता है मोबाइल का ज़माना है, तो आपने क्या आपके जो बच्चे हैं युवा बच्चे, आपने ये उनको अधिकार दिया हुआ है, ये उनको फैसिलिटी है कि वो मोबाइल रख सकें या नहीं?
<clears throat> Maharaja Ranjit Singh A F P I में सख्त हुक्म है कि मोबाइल नहीं रख सकते।
जी।
उसके कई कारण हैं, क्योंकि आप जैसे आप ही ने कहा कि टेंडर एज है, हम चाहते हैं कि ये अपनी कंसंट्रेशन, अपनी एसेंशियल स्टडीज़, एकेडमिक्स और पर्सनैलिटी डेवलपमेंट पे लगाएं, ना कि ससेप्टेबल टू डिस्ट्रैक्शन हो जाएं।
जी। जी। जी।
क्योंकि अगर ये मोबाइल्स पे ज़्यादा जोर देंगे तो इनका ध्यान जो है काफ़ी तरह से डाइवर्ट हो जाता है।
ठीक है।
सो, इसको मद्देनज़र रखते हुए, प्लस जैसे जो आजकल हमें मालूम है कि मोबाइल की जो है फ़ायदे भी हैं, नुकसान ज़्यादा है।
बिल्कुल ठीक है।
सो, हम चाहते हैं कि इस टेंडर एज में ये इसका इस्तेमाल ना करें।
तो कम्युनिकेशन पेरेंट्स से करना है, कोई ख़ास बात है उसका क्या है?
हाँ, उसके लिए हमने 24 बाई सेवन में टेलीफोन्स रखे हुए हैं एंड पेरेंट्स वहाँ पे अंडर सुपरविजन वो बात कर सकते हैं, पेरेंट्स भी कर सकते हैं, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है बात करने।
ठीक है। ठीक है। बिल्कुल ठीक है।
हाँ जी।
अ, बेटा आपका नाम?
मेरा नाम किरण आंच।
ओके, आपको कोई पॉकेट मनी मिलती है? आप कैसे, कभी आपका मन करता होगा कि बाहर इंस्टीट्यूट के जाएं, चाट खा के आएं या कुछ और मस्ती करके आएं, कुछ ऐसा ख्याल आता है? आप क्या करते हो?
या काफ़ी रेस्ट्रिक्शंस हैं इंस्टीट्यूट की ओर से?
नो मैम हमें ऑल्टरनेट संडेज़ मतलब एक एक मंथ में टू ऑल्टरनेट संडेज़ में लिबर्टी मिलती है और आपको नौ से पाँच आप कहीं भी चंडीगढ़ घूम सकते हैं।
हम्म।
तो पॉकेट मनी भी आपको फाइव हंड्रेड मिलती है जिसमें हम अपना गुजारा अच्छे से कर लेते हैं और कोई रिस्ट्रिक्शंस मतलब
ये पॉकेट मनी आपके पेरेंट्स की ओर से मिलती है या इंस्टीट्यूट की ओर से मिलती है?
हाँ जी मैम पेरेंट्स ही प्रोवाइड करते हैं हमारे आ, साल की pocket money five hundred per month.
जी। ठीक है, वो भी इंस्टीट्यूट की ओर से हिदायत है कि आपको इतनी ही दी जाएगी, पाँच सौ रुपये ही रखने होते हैं या?
Yes ma'am.
जी। मेजर जनरल गरेवाल जी आपसे जानना चाहूँगी, क्या इनकी पॉकेट मनी बच्चे के पास कितनी होनी चाहिए? आपकी ओर से कोई इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं या जितनी भी मर्जी है पैसा ला सकते हैं घरों से?
आ, हम बच्चों को सिर्फ हर महीने पाँच सौ रुपया देते हैं, जो कि पेरेंट्स से हम साल के शुरुआत में ले लेते हैं और हर महीने उनको पाँच सौ रुपये देते हैं।
जी।
हम नहीं चाहते कि बच्चों को ज़्यादा फजूल खर्ची की आदत हो, इसलिए इनका बाहर जाना भी कंट्रोल्ड होता है। मैं समझता हूँ कि इस उम्र में अगर हम अपने आप के ऊपर सेल्फ डिसिप्लिन लागू करेंगे तो ये हमारी फर्दर डेवलपमेंट के लिए बहुत बेहतर रहेगा।
बिल्कुल ठीक है। जो बच्चियाँ बैठी हुई हैं उनसे मैं फिर से उनके पास आ रही हूँ और जानना चाहूँगी, कभी ऐसा भी होता होगा हॉस्टल में रहते हुए आप मेडिकली अच्छा नहीं फील करते होगे, कोई प्रॉब्लम आ जाती है, कोई समस्या आ जाती है, बेटा आप बताएंगे, तो आपको किस तरीके की मेडिकल 24 आवर्स हेल्प मिलती है? आप 24 आवर्स आपको अटेंड किया जाता है, कोई प्रॉब्लम होती, कैसा फील करते हो?
मैम अगर हमें कोई भी मेडिकल प्रॉब्लम होती है then we can report to our PTI और to the assistant director directly and ये हमें वहाँ पर साथ में एक हॉस्पिटल है, वहाँ पर हमारा प्रॉपर मेडिकल चेकअप होता है।
hmm.
अगर हमें कोई भी प्रॉब्लम हो तो वहाँ पर ले जाते हैं एंड हमें लीव भी मिल जाती है। अगर प्रॉब्लम थोड़ी सीरियस है तो हम घर जाके चेकअप करा के ठीक होके वापस आ सकते हैं।
वापस भी आ सकते हो। और जो Pocket money है उसी हिसाब से आपको जैसे इंस्ट्रक्शंस हैं वैसे ही आप खर्च करते हो।
Yes ma'am. Yes ma'am, we get seven fifty per month and वो इंस्टीट्यूट हमें हर मंथ दे देते हैं स्टार्टिंग में।
ठीक है, ठीक है, बहुत अच्छा, thank you बेटा, thank you.
Thank you.
बच्चों, आपसे युवा बच्चे बैठे हैं, बहुत अच्छा लग रहा है आप लोगों से रूबरू होके। आप कोई सुझाव या कोई इम्प्रूवमेंट या कोई तब्दीली लाना चाहेंगे इस इंस्टीट्यूट में जो आगे आने वाले बच्चे हैं, भावी बच्चे हैं, कि ऐसा होता इस इंस्टीट्यूट में तो अच्छा होता? मैं आपसे सवाल करना चाहूँगी,
मैम
कुछ आप चाहते हैं कोई चेंज किया जाए जो आगे आने वाली जनरेशन आ रही है तो और बेहतर हो जाएगा?
मैम मुझे नहीं लगता कोई इंस्टीट्यूट में हमारे कोई इतना चेंज मेजर चेंज चाहिए। हमारे जो हैं डायरेक्टर सर हैं, जीटीओ सर हैं, साइक जो है, तो they are very best, so they know that what is best for us, so I don't think so is is there any change in it.
बिल्कुल ठीक है, thank you. तो बच्चों, आप लोग जो उधर सारे बैठे हुए हो, आप एनडीए का एग्ज़ाम दोगे और पूरी तरीके से डिटरमिन्ड हो कि आपने क्लियर करना है और आगे बढ़ना है, ऐसा ही कुछ है? सारे नॉन मेडिकल में हैं बच्चे, मेडिकल स्ट्रीम में भी हैं? नॉन मेडिकल बच्चे हैं।
बेटा आप बताओगे, माइक ले लो। नॉन मेडिकल में अक्सर देखा जाता है कि हमें कोचिंग की भी ज़रूरत पड़ती है प्लस वन में, तो क्या आपने कोई ऐसी कोचिंग ले रहे हैं या स्कूल की जो स्टडीज़ है उससे ही सफिशिएंट होता है?
नहीं मैम हमारी कोचिंग चल रही है इम्पैक्ट इम्पैक्ट इंस्टीट्यूट से।
जी,
हमारे हमें हर रोज़ टीचर्स पढ़ाने आते हैं। अभी फ़िलहाल तो हमारी सिर्फ यस मैम अभी फ़िलहाल तो हमारी सिर्फ मैथ्स की इम्पैक्ट से ट्यूशन चल रही है, लेकिन अगले महीने से हमारी जीएटी की भी शुरू हो जाएगी।
आपके इंस्टीट्यूट में आते हैं पढ़ाने? अच्छा, ठीक है, ओके। तो सारे बच्चे एक साथ बैठते हैं नॉन मेडिकल के? सारे कोचिंग या जो विलिंग बच्चे होते हैं उनको दी जाती है?
मैम सारे बच्चे बैठते हैं इकट्ठे।
Good, very good, thank you. Major general Grewal ji, बहुत अच्छा एस्पेक्ट फिर सामने आया कि जैसे आजकल बहुत कोचिंग का ट्रेंड है, कई बार ज़रूरतें बहुत होती हैं बच्चों की, तो जो नॉन मेडिकल बच्चे हैं, मुझे तो बहुत हैरानी हो रही है, खुशी भी हो रही है कि पूरा कंप्लीट जैसे ग्रोथ, कंप्लीट केयरिंग जैसे होती है वो बच्चों को दी जा रही है आपकी ओर से, आपके इंस्टीट्यूट की ओर से। तो ये जो कोचिंग का बच्चे ने बताया कि जो टाई अप है, ये भी किसी कोचिंग इंस्टीट्यूट से टाई अप है या अलग-अलग तरीके की बच्चे की डिफ़िकल्टी लेवल से अलग-अलग तरीके की कोचिंग का प्रावधान है?
I haven't got that question.
आप कोचिंग प्लस वन के बच्चों को कोचिंग दी जा रही है, बच्चे ने बताया कि हमें कोचिंग आगे भी दी जाएगी। सपोज आपको पता है फिजिक्स ली है, केमिस्ट्री ली है, बच्चा पढ़ के आया, स्कूल एजुकेशन के बाद भी बच्चों को ज़रूरत पड़ रही है, आजकल लोड हो रही है, तो ऐसी सुविधा भी दी जा रही है आपके इंस्टीट्यूट से?
हम अपने इंस्टीट्यूट में ट्यूशन क्लासेस चलाते हैं।
जी जी जी
ज़्यादातर कमज़ोरी मैथमेटिक्स में पाई गई है, तो मैथमेटिक्स की ट्यूशन तकरीबन लगातार चलती है जब भी मौका मिले।
जी,
अलावा इसके अगर और किसी सब्जेक्ट में कमज़ोरी पाई जाए, जैसे फिज़िक्स या केमिस्ट्री में भी कई बच्चे कमज़ोर होते हैं, उनके लिए स्पेशल ट्यूशन भी चला सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर ट्यूशन मैथमेटिक्स में चलती है।
बिल्कुल, मैथमेटिक्स के लिए
इसके लिए हम ट्यूशन टीचर्स हायर करते हैं जो कि हमारी इंस्टीट्यूट में आके सेंट्रलाइज्ड क्लास चलाते हैं। अगर कोई बच्चा किसी खास सब्जेक्ट में प्राइवेट ट्यूशन करना चाहे, वो भी अलाउड है, लेकिन वो ट्यूशन भी इंस्टीट्यूट में ही होती है, बच्चा बाहर नहीं जाता ट्यूशन के लिए।
जी। जी, ठीक है,
तो ट्यूशन टीचर आके उस सब्जेक्ट में कोचिंग कर सकता है।
बहुत अच्छी बात है। अ, बच्चों से जो अ, बैठे हैं, मैं आपसे सवाल करूंगी, एक सवाल लास्ट होगा शायद आपसे, कि आप क्यों आर्मी ज्वाइन करना चाहते हैं या क्यों डिफेंस ज्वाइन करना चाहते हैं? आप इनको माइक दीजिएगा। आप डिफेंस ज्वाइन क्यों करना चाहते हैं?
डिफेंस की लाइफ जो है सबसे बेस्ट है। आप कोई भी प्रोफेशन ज्वाइन कर लो, आपको ऐसा लाइफस्टाइल कहीं नहीं मिल पाएगा।
जी।
ये तो ये, ये हमारा पैशन है हम सभी का कि हम आर्मी ज्वाइन करना चाहते हैं। ये one of the best best profession है।
बिल्कुल।
इससे बेटर आई थिंक मुझे और कोई चाहिए भी नहीं और मैं इधर ही जाना चाहूँगा।
बिल्कुल, बहुत अच्छी बात है, देश की सेवा करने का मौका भी है, साथ साथ क्वालिटी ऑफ लाइफ भी है, बहुत अच्छी बात है। थैंक यू सो मच बेटा, and all the best. Girls से, लड़कियों से मैं जानना चाहूँगी कि आप भी सब इस लाइन में आ चुके हैं, आपने ये ऑप्शन चुन लिया है तो, लेकिन आप आपसे मैं जानना चाहूँगी आप क्यों ज्वाइन करना चाहते हो डिफेंस?
मैम एक्चुअली मेरे पापा भी आर्मी में हैं, is a pump operator in the army. So जब मैं छोटी थी तो he used to take me along with him. So inspiration वहीं से आई जब मैं रोज़ फौजियों को देखती थी। So I wanted to join the army and become like them.
Uh, क्या करना चाहते हो आगे? कोई खास प्रेरणा तो आपको मिल गई अपने घर से, अपने फादर से, कुछ आप खास कंट्रीब्यूट करना चाहते हो?
Yes ma'am. Ma'am actually the thing is कि I am from a village और वहाँ पे लड़कियों को पढ़ाया भी नहीं जाता।
Good।
सो द थिंग इज़ कि मेरे पापा ने मुझे पढ़ाया लिखाया और I want to become their inspiration. मैं उन्हें भी प्रेरणा प्रेरित करना चाहूँगी कि वो भी आगे आके।
कहाँ से हो आप बेटा?
Ma'am I am from Bathinda.
Bathinda के किसी गांव से आपका है।
Yes ma'am.
वेरी गुड, बहुत ही मैं चाहूँगी कि एक बार ज़ोरदार तालियां भी हों इस बच्ची के लिए कि बहुत बहुत अच्छी बात है कि ये लड़की एक गांव से भटिंडा के उसमें आके ये खुद एक अपने आप में रोल मॉडल है। आ, ये ऑलरेडी एक रोल मॉडल बन चुकी है। न जाने कितनी और लड़कियों को प्रेरणा मिलेगी इससे कि हम भी इस तरीके से आगे बढ़ें, पढ़ाई करें और देश की सेवा करें। थैंक यू सो मच बेटा, थैंक यू. यहाँ पे जितने भी युवा बच्चे लड़के बैठे हैं और जितनी भी युवा लड़कियां बैठी हैं, आप लोग सीडीएस की तैयारी कर रहे हैं जो एग्ज़ाम आएगा, और आप लोग एनडीए की तैयारी कर रहे हैं। मुझे पूरी उम्मीद है कि बहुत बढ़िया तरीके से आप लोग तैयारी करेंगे, सारी गाइडेंस लेंगे अपने डायरेक्टर साहब से, फैकल्टी मेंबर से, अपने पेरेंट्स से इंस्पिरेशन लेंगे। आपको इतना अच्छा जीवन में मौका मिला है कि आपने माई भागो इंस्टीट्यूट लड़कियों के लिए और जो Maharaja Ranjit Singh arm force preparatory institute में दाखिला आप ले सके। आप इस सुनहरे अवसर को सफल बनाइए और अपने एग्ज़ाम को बहुत तैयारी के साथ दीजिए और अपने लिए एक ज़ोरदार तालियां फिर से बजाइए। Major general आईपी सिंह जी, मैं आपसे लास्ट में एक सवाल लेते हुए आ रही हूँ। जो आपका इंस्टीट्यूट है, मुझे लगता है कि ये देश में एक अनोखा इंस्टीट्यूट है या शायद पहला इंस्टीट्यूट है जहाँ पे इस तरीके से लड़कियों के लिए इतनी सरकार की ओर से कदम उठाए गए हैं, उनको तैयार किया जा रहा है। क्या आपके फ्यूचर में लेके इसमें कुछ और बेहतरीन बनाया जाएगा, कुछ इसको एक्सपांड करा जाएगा, कुछ आप इसके बारे में कहना चाहेंगे?
ये तो एक जीवन का सत्य है कि जो भी संस्था शुरू होती है, निरंतर प्रयास रहता है कि उसको बेहतर बनाया जाए। तो इसमें कोई शक नहीं है कि आने वाले समय में, भविष्य में ज़रूरी बात है कि इसका भले स्कोप हो या इसका रन करने का तरीका, उसमें तब्दीली आएगी। फ़िलहाल ये शुरुआत है।
जी।
तो जब तलक एक बैच जो है वो किसी मुकाम पर नहीं पहुँच जाता तो इसके अंदर कुछ बहुत ज़्यादा तब्दीली होने के जो संभव नहीं है। लेकिन जब हम अनुभव ग्रहण करेंगे, सीखेंगे, तो ज़रूरी बात है इसमें तब्दीली आएगी। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि ये पहला कदम जो एक प्रयास है, अपने किस्म में एक अनूठा प्रयास है।
जी।
देश ही नहीं बल्कि विश्व भर में ऐसी कोई संस्था नहीं है जहाँ पर कि कन्याओं को तीन साल के लिए इकट्ठा रखकर उन्हें इस कस, इस किस्म की ट्रेनिंग दी जा रही है, ऐसा प्रशिक्षण दिया जा रहा है कि वो उस स्तर तक पहुँचे कि पुरुषों के साथ कंधा से कंधा मिलाकर एक ऐसी प्रोफेशन के अंदर आगे बढ़े जो कि फ़िलहाल केवल एक पुरुषों का डोमेन माना जाता था।
जी। जी।
तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ी उपलब्धि है। जब इसके अंदर थोड़ा सा कारगर होंगे हम, थोड़ी कामयाबी हासिल करेंगे, तो ज़रूरी बात है कुछ ना कुछ तब्दीली आएगी।
बहुत बड़ी उपलब्धि।
हो सकता है कुछ छोटे मॉडल्स और तैयार करें, लेकिन वो भविष्य की बात है।
बहुत अच्छी बात है और साथ ही मैं आपको भी कॉन्ग्रेचुलेट करूँगी कि आपको एक इतना अच्छा मौका, आप एक पैशनेट ऑफिसर हैं और इतना खूबसूरत अपॉर्चुनिटी मिली हुई है कि आप इन लड़कियों के लिए, बच्चियों के लिए, समाज के लिए, देश के लिए कुछ कर सक रहे हैं। मेरी आपके साथ शुभकामनाएँ हैं। लेकिन आप अंत में मैं आपसे चाहूँगी कि जितने ये समाज पंजाब के लोग जो इस प्रोग्राम को देख रहे हैं उनके लिए कुछ आप लड़कियों के लिए ख़ास तौर पे कुछ संदेश देना चाहेंगे?
जी हाँ, ज़रूर। सबसे पहले तो मैं बच्चियों के माँ बाप को एक संदेश देना चाहूँगा कि जो रूढ़वादिता है या जो पुराने जो ख्याल है उनको छोड़कर बच्चियों को मौका दिया जाए। बच्चियों में बहुत काबिलियत है। हमारी बच्चियाँ जो हैं इनमें बहुत गुण हैं, ये पुरुषों का मुकाबला कर सकती हैं हर क्षेत्र के अंदर। और मैं चाहूँगा कि मौका दें बच्चियों को कि एक ऐसे प्रोफेशन में आएँ जहाँ पर देश की खिदमत, मुल्क की हिफाजत का जो सेहरा है उनके कंधों पे ठीक उसी प्रकार रहे जैसे कि पुरुषों के कंधों पे होता है। और ये तमाम बच्चियाँ जो हैं ये अपने अपने गांव, अपने इलाके, अपने शहर के लिए एक प्रेरणा स्रोत बन सके, उनको मौका दें।
बहुत खूब। मेजर जनरल गरेवाल जी, मैं आपसे जानना चाहूँगी क्योंकि टेंडर एज में आपके इंस्टीट्यूट में जो बच्चे आ जाते हैं और उसके बाद जो मैंने इनसे बातचीत की युवा बच्चों से, तो मैंने एक बहुत ही इनकी सोच में भी तब्दीली पाई है। पर्सनालिटी के साथ साथ इनके विचारों में भी मैंने महसूस किया है कि ये पॉजिटिव और एक फोकस्ड यूथ है, जिसकी एक दिशा है, जिसका एक विजन है कि इन्हें कहाँ जाना है। मैं चाहती हूँ ऐसे बहुत सारे लोग पंजाब के युवा आपके इंस्टीट्यूट से जुड़ें, तो चाहेंगे कि एक कुछ मैसेज हमारे पंजाब के युवाओं के लिए आपकी ओर से दें।
Armed forces is a career of pride, passion, patriotism. और अगर आपको एक एडवेंचरस, तंदुरुस्त क्वालिटी ऑफ लाइफ चाहिए तो आर्म्ड फोर्सेस का कोई मुकाबला नहीं है। Punjab is a border state और हर चुनौती पे पंजाबियों ने देश देश की रक्षा की है। ये हमारी ड्यूटी है, ये हमारा धर्म है कि हम बड़ी तादाद में आर्म्ड फोर्सेस में जाएं और देश की सेवा करें।
Thank you so much. दर्शकों, आपने देखा कि आज हमारे इस कार्यक्रम में जो ये यूथ, जिसमें कि सारे युवा लड़कियां भी हैं लड़के भी हैं, यहाँ आए हुए हैं और इन सब से बातचीत करने के दौरान ये सामने आया कि इनकी पर्सनालिटी में चेंज हुआ है, जो दिख रहा है। किसी ने ट्रेनिंग एक साल की ली है, किसी ने ज़्यादा ली है, लेकिन इनमें तब्दीली नज़र आई है, इनकी पर्सनालिटी में, इनके विचारों में, इनके विजन में। ये पैशनेट हैं, ये देश के लिए कुछ करना चाहते हैं, समाज के लिए कुछ करना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि आप भी ज़्यादा से ज़्यादा इस जागरूकता फैलाएं कि हमारे पंजाब में ऐसे दो इंस्टीट्यूट हैं, माई भागो इंस्टीट्यूट जिसमें लड़कियों को हम तैयार करते हैं कि वो डिफेंस में आएँ, और इसी तरीके से Maharaja Ranjit Singh armed force preparatory institute है जो युवा बच्चों को दसवीं के बाद ले लेता है अपने इंस्टीट्यूट में और पढ़ाई के साथ साथ तैयारी करवाता है। बहुत अच्छी बात है और ये उससे भी बेहतर बात है कि लड़कियां इस क्षेत्र में आगे आ रही हैं, जो कि ये पंजाब का institute Mai Bhago preparatory institute है, जो कि शायद देश में तो है ही, शायद विश्व में भी ऐसा कोई इंस्टीट्यूट नहीं है। हम सब के लिए एक बहुत ही ये प्राइड की बात है, बहुत ही खूबसूरत पल है कि इतना अच्छी तरीके से हम अपने युवाओं को सही दिशा में ले जा सकते हैं और युवाओं की सोच सही समय में सही जगह अगर हम इनको केंद्रित कर दें तो हम बहुत ज़्यादा सफलता पा सकते हैं, क्योंकि यही युवा हमारे देश का आधार हैं। इसके साथ ही साथ मैं आज स्टूडियो में जनरल ग्रेवाल जी का, मेजर जनरल आईपी सिंह जी का, केडी सिंह जी का, ब्रिगेडियर एंड मैडम सुखप्रीत का, कर्नल राय का और सारे प्यारे बच्चे जो यहाँ बैठे हैं, जो भावी डिफेंस सर्विसेज में आने वाले हैं, आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद और बहुत सारी शुभकामनाएं देती हूँ। धन्यवाद। जय हिंद।